हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वाधत हैं आज मैं आपको बताऊंगे आवला, आवला के हेल्ट और बेनेफिट्स किस तरह से हमारे सरीर में काम करते हैं तो चली मैं आपको बताती हूँ आवला कहते हैं बुजूर्गों की बात और आवले की स्वाध का पता बात में चलता है आवला बहुत भुणकारी है इसलिए इसको हर मर्च की दवा भी कहा जाता है आवला पाचन तंत्र से लेकर पाचन सक्ती दुरुस्त करता है आवला का नाम आवला भी कहा जाता है नियमी द्रूप से आवले का सेवन करने से बुड़ापा भी दूर रहता है मदुमें, बावासी, त्वच्छा, दिल की विमारीजे से गुण आवले में छिपे हैं आवले में विटामिन C, विटामिन A, B, कॉम्प्लेक्स, पोटेशियम, मैंगनिशियम, आईरन, काइपर हाइडरेट्स, फाइबर और टायूरेटिक एसिट पाया जाता है तो आएए दोस्तों देखते हैं आवला के बेनेफिट्स आवला फोर, डाइजेक्स्टिव सिस्टम, आवला एक आदर्सफल है, जो कई सारे फायदों को अपने आप में समेटे हुए हैं यह पाच्छन के लिए प्रभावकारी माना जाता है, दर असल इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है फाइबर पाच्छन तंत्र को मजबूत बनाता है, और कप जैसी पेट संबंदी समस्याओं को ठिक करता है आवला फोर, लिवर हेल्थ, पेंट किलर, मेडिसीन, एंटिबाइटिक, सरापका सेवन, लिवर के लिए टॉक्सिक प्रददों का निर्माड करता है नियमित आवला का परियोग करने से विसक्त पज़तों को निकाल कर स्वास्त बनाये रखता है आवला फोर, बॉन हेल्थ, आवला कैल्शियम का एक प्राकतिक श्रोत है, कैल्शियम हड्डियों के लिए एक महतपुन तत्व है केल्शियम की कमी आपकी हड्डियों को कमजोर करती हैं जिससे हड्डियों के तूटने का डार रहता हैं केल्शियम हड्डियों को मजबूत बनाने के साथ साथ हड्डियों के विकास का भी काम करता हैं आवला फूर इमिन सिस्टम, रोज एक आवले का सेवन आपकी रोग परतिरुदक शम्ता को बढ़ाने में कालगर हो सकता है। इसमें एंटी ऑक्सिदेंट के साथ साथ एमिनो मेडिलेटरिक बूर्ण मौझद होते हैं। इसके कारण आवला आपकी इमिन सिस्टम मजबूत बनाता है। आवला फूर किट्नी हेल्थ, किट्नी हेल्थ सम्मंदी समस्याओं में आवला एक बहत पूर्ण कारी पड़ात फल है। नियमित आवले के सेवन से किट्नी स्टोन में भी बचाता है। आवले फूर आईज, आवला में पाय चाने वाला विटामिन सी आखों की रोशनी को बढ़ाने में मजद करता है। साथ ये आवले में मौजूत आईरन और कई सारे खानीच आखों की नई कई समस्याओं को दूर करने में फायते मंद है। इसका उपयोग मोतिय बिंद के उपचार में भी किया जा सकता है। के लिए मजबूत और रुसी से मुक्त करने के लिए किया जाता है। ये बालों के स्वास्त और रिकास के लिए बहतर फल माना जाता है। इसलिए इसका अवला का परियोग है रॉइल में भी किया जाता है। किया जाता है। किया जाता है।